राम राम किसान भाइयों, मैं हूं रजनीश कुमार और आप देख रहे हैं farmer help centre YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसों में 20 से 40 दिन के बीच में तीन मुख्य ज़रूरी कार्यों के बारे में, जो कि हर किसान भाइयों को करने ही पड़ेंगे, जिससे वह अच्छा उत्पादन ले सकें और अच्छा मुनाफा भी कमा सकें। दरअसल इस बार सरसों के दाम काफ़ी अच्छे रहे हैं, जिसकी वजह से इस बार सरसों की अधिक बुआई हुई है। लेकिन किसान भाइयों को सरसों में ये तीन ज़रूरी काम ज़रूर करने पड़ेंगे, तभी वह अच्छा उत्पादन ले सकेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कृषि संबंधित सभी जानकारी समय-समय पर आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, सबसे पहला काम जो आपको 20 से 40 दिन के बीच में करना होगा वह है खरपतवार नियंत्रण। किसान भाइयों, सरसों की फसल में खरपतवार नियंत्रण करना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि खरपतवार नियंत्रण से जो करने से जो हमारे खेत में मौजूद पोषक तत्व होते हैं या फिर हम खड़ी फसल में जो पोषक तत्व देते हैं, उनका सारा फ़ायदा हमारे सरसों के पौधों को होता है, जिसकी वजह से हमारी फसल सही ढंग से ग्रोथ करती है, उसमें कल्लों का फुटाव अधिक होता है और पौधा मजबूत और जल्दी तैयार हो जाता है, जिसकी वजह से हमें अच्छा उत्पादन मिलने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है और निश्चित ही हमें अच्छा उत्पादन मिलता है। तो किसान भाइयों, आपको खरपतवार नियंत्रण के लिए 20 से 40 दिन के बीच में एक निराई गुड़ाई अवश्य करनी होगी, जिससे खरपतवार नष्ट हो सकें। इसके अलावा दूसरा ज़रूरी काम है खाद प्रबंधन। किसान भाइयों, फसल की अच्छी बढ़वार के लिए, अधिक कल्लों के विकास के लिए, जड़ों के विकास के लिए, अच्छी पैदावार लेने के लिए आपको दूसरा ज़रूरी काम जो है कि 20 से 40 दिन के बीच में करना है, वह है अपनी सरसों की फसल में खाद डालना। किसान भाइयों, सरसों की फसल में यूरिया का प्रयोग ज़रूर करना है, जो कि फसल की अच्छी ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। साथ ही अगर आपने बुआई के समय अगर एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग नहीं किया है, डीएपी का प्रयोग किया है, तब आपको सल्फ़र का भी प्रयोग करना पड़ेगा, जो कि मार्केट में आसानी से मिल जाता है। सल्फ़र के प्रयोग से सरसों में तेल की मात्रा तो बढ़ती ही है, साथ ही दाना एकदम चमकदार होता है और साथ ही साथ उत्पादन की क्षमता को भी बढ़ाता है। इसके अलावा किसान भाइयों, तीसरा ज़रूरी काम है जो कि 20 से 40 दिन के बीच में करना है आप सभी किसान भाइयों को, वह है सिंचाई प्रबंधन। किसान भाइयों, सही समय से सिंचाई करना हर एक फसल के लिए ज़रूरी होता है, लेकिन कई किसान भाई सही समय से सिंचाई नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण वह अच्छा उत्पादन नहीं ले पाते हैं। किसान भाइयों, पहली सिंचाई किसी भी फसल के उत्पादन में अहम भूमिका निभाती है, जिसके किसान भाइयों अगर आप सही समय से अगर सिंचाई कर देते हैं तो आपको निश्चित ही अच्छा उत्पादन मिल पाएगा। किसान भाइयों, सामान्य रूप से सिंचाई का सही समय बुआई से 30-40 दिन के दिन पर होता है, लेकिन अगर आपके खेत में नमी कम हो, पौधे काले पड़ रहे हों, तो आप 30 से 40 दिन से पहले ही सिंचाई कर देनी चाहिए, जिससे पौधे तेज़ी से ग्रोथ करें और टहनी का विकास हो, जिस जिससे कि हमारी फसल से हमें अच्छा उत्पादन मिल सके। तो आशा करता हूँ हमारे द्वारा बताए गए सभी ज़रूरी काम को करके हमारे किसान भाई सरसों की फसल से अच्छा उत्पादन ले सकेंगे। और अगर किसान भाइयों, अगर आप कृषि संबंधित कोई अन्य जानकारी अगर चाह रहे हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम निश्चित ही आपकी समस्याओं का समाधान करने की भरपूर कोशिश करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। जय जवान, जय किसान।